Hello students, welcome to another video. आज हम पढ़ते हैं अपना टॉपिक 12.5 जो कि है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के चैप्टर से electric flux. अरे भैया ये electric flux अब क्या चीज़ है? जो फ्लक्स है ना भाई, फ्लक्स का मतलब है फ्लो के, फ्लो, ठीक है जी। और ये एक लैटिन वर्ड है जिसका इंग्लिश में मतलब बनता है फ्लो। अब फ्लो का मतलब तो भाई बहना होता है, बहना, ठीक है। तो बहना का मतलब क्या है कि अगर पानी यहाँ से चल के ऐसे जा रहा है तो मैं कहूँ भी पानी का फ्लो है। लेकिन अगर सपोज करो मैं कहता हूँ आपके ये ऊपर वाले पूरी बॉडी के ऊपर, हम आप ऐसे समझो आपके 5 सेंसेस है, 5 के 5 सेंसेस ख़त्म कर दें, ठीक है। जस्ट एक सेंस है जो फील वाला सेंस है वो रहने दें, ऊपर के बाकी ये जो 4 सेंसेस है ख़त्म कर दें। तो आप क्या बता सकते हो कि यहाँ से पानी फ्लो कर रहा है या नहीं? देख भी नहीं सकते, सुन भी नहीं सकते, ठीक है। आप महसूस करके बता सकते हो। आप वो तो सर आप ऐसे हाथ डालोगे, अगर पानी का कोई प्रेशर प्रेशर लगा हाथ पे तो हम कहेंगे पानी फ्लो कर रहा है। अगर कोई प्रेशर नहीं लगा कर हाथ पे तो हम कहेंगे अभी पानी फ्लो नहीं कर रहा। ये चीज़ का मतलब है फ्लो। अब ये फ्लो समझना है कि इधर ये जो इलेक्ट्रिक फ्लो है, ये इलेक्ट्रिक फ्लो क्या है। अच्छा, फ्लो एनी फिजिकल चीज़ या कोई भी हमारे पास है उसका किसी भी सर्टेन एलिमेंट ऑफ एरिया से फ्लो क्या बताता है? फ्लक्स। और अगर हम मैं electric flux की डेफिनेशन लिखूं तो मैं कहूँगा <coughs> the number of field lines passing through certain area या element of area is called electric flux. Definition मैं आपको बाद में समझाता हूँ, पहले मैं आपको सिंपल सी एग्जांपल से समझाता हूँ। अगर मैं कहूँ कि मेरे सामने <coughs> से पानी आ रहा है और मैं उसके सामने कोई चादर वगैरह या कोई कपड़ा वगैरह रख देता हूँ, तो उस चादर के अंदर से जितना पानी फ्लो करके जाएगा ना, तो मैं कहूँ भाई ये पानी का फ्लो है। अब जिस पानी को चादर ने डिटेक्ट नहीं किया या जो पानी चादर के इर्द गिर्द नहीं गिरा, मैं कहूँगा ये पानी का फ्लो नहीं है या पानी है ही नहीं। अब इसकी एक और एग्जाम्पल लो। Let's suppose इधर से पानी निकल रहा बहुत ज़्यादा और आपकी तरफ आ रहा है। अब मैंने चेक करना है कि ये पानी आ रहा है, ना तो मैं सुन सकता हूँ ना मैं देख सकता हूँ। अब मैं कैसे चेक करूँगा? मैं अपनी एक सेंस जो फील वाली सेंस उसे यूज़ करता हूँ, मैं इसके सामने हाथ रखूँगा ऐसे, और अगर तो ये हाथ पर पानी आकर लगा तो मैं कहूँगा भाई फ्लो है, और अगर नहीं लगा तो फ्लो नहीं होगा।
इसको मैं बोलूँगा जी ये किसका फ्लक्स है, किसका फ्लो है, वाटर फ्लो है। अब ये खुद किस किस पे डिपेंड कर रहा है? आपको सर सबसे पहली बात तो है वाटर फ्लो को देखने के लिए, ऑब्जर्व करने के लिए आपके पास सबसे पहले तो खुद बजाते खुद भाई साहब हो, वाटर हो। दूसरा, आप उसके सामने कोई एलिमेंट ऑफ एरिया रखो, जैसे आपके पास तख्ती होती है, आप वो तख्ती को रखो तो तख्ती पर प्रेशर लगेगा, तख्ती इस तरफ जाएंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा कि भाई वाकई में फ्लो है। अगर तख्ती कहीं पे मूवमेंट नहीं देती तो आपको फ्लो नहीं है, क्योंकि वाटर चल नहीं रहा होगा या वाटर होगा ही नहीं। तो पहली चीज़ तो खुद वाटर। दूसरा, आपके पास एलिमेंट ऑफ एरिया होना चाहिए। थर्ड चीज़ भी होगी, उसमें सर दो चीज़ें ही चाहिए बस, एक वो अपने पास एलिमेंट ऑफ एरिया आ गया, दूसरा खुद वो चीज़ जिसका फ्लक्स हो। मैंने कहा अच्छा, तो यार अगर मैं इस हाथ को अपने को अगर इधर से ऐसे आपकी तरफ आ रहा है, मैं हाथ को ऐसे रखता हूँ तो आपको सर काफ़ी चांसेस आ कि आपके इस एलिमेंट ऑफ एरिया से सपोज कर लो कि पानी मेरे हाथ से गुजर सकता है, मेरा हाथ नहीं है ये कपड़ा है, इसमें से गुजर सकता है पानी, ये फ्लो इसमें से करेगा। तो मैं कहूँ यार फ्लो तो आ रहा है क्योंकि इसमें से गुजर रहा है तो फ्लो तो है, मुझे पता लग रहा है। लेकिन अगर सपोज कर लो मैं हाथ को यूँ कर दूँ तो आप कितने चांस होंगे, यह हाथ बिल्कुल बड़ी स्लिम सा कपड़ा है, तो आप खुद बताओ कि अब कितने चांस होंगे कि ये इसमें से पानी फ्लो करे, क्योंकि पानी तो इधर आ रहा है तो आपको इसे चांस नहीं है। लेकिन जैसे जैसे मैं हाथ को ऐसे करता जाऊँ फ्लो क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा और ऐसे कम होता जाएगा। इसका मतलब है कि ये एक और चीज़ पे डिपेंड कर रहा है, वो चीज़ क्या है आपका एंगल। अब एंगल जो है, एंगल को हम फिजिक्स में या मैथ में या साइंटिफिक वर्ल्ड में थीटा से जाहिर करते हैं <coughs> और थीटा को हम डायरेक्टली यूज़ नहीं करते, हम इसके साथ कोई ना कोई ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी यूज़ करते हैं जो कि थीटा की न्यूमेरिक वैल्यू हमें प्रोवाइड करती है। अब इसके लिए हमने क्या जुगाड़ लगाया, अब हमने देखना था कि इसके साथ कौन सी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी लगे जो हमें रिजल्ट दे। अब ट्रिग्नोमेट्रिक दो है हमारे पास, साइन और कोस, टेन तो इन दोनों से मिलकर बन जाता है। अब आपने देखना था कि ये कौन से एंगल पर ऐसे हो तो मैक्सिमम आंसर देता है या ऐसे हो तो मैक्सिमम। अब हमें पता है कि अगर मैं हाथ को ऐसे रखूँगा तो मैक्सिमम आंसर आएगा और अगर ऐसे रखूँगा तो आंसर मिनिमम आएगा। अब ये चीज़ देखनी थी। अब थीटा किसके साथ लेना है ये भी नहीं पता था कि किसके लिहाज से मैं थीटा ले रहा हूँ। तो इस चीज़ को देखते हुए हम इसको आगे थोड़ा सा सॉल्व करते हैं। अच्छा, अब इस चीज़ को सॉल्व करने के लिए वाटर चाहिए, एलिमेंट ऑफ एरिया चाहिए और थर्ड चीज़ क्या चाहिए, एंगल चाहिए। तो इसी चीज़ से अगर मैं इसी चीज़ को कन्वर्ट कर दूं इलेक्ट्रिक में, तो मैं कहूँगा कि मुझे वाटर की जगह क्या चाहिए, फ्लो वाली चीज़ चाहिए, और वो इलेक्ट्रिक में तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। आपने कहा सर इंटेंसिटी तो शिद्दत होती है किसी जगह पर, तो फ्लो तो ये करती नहीं है, लेकिन हाँ अगर मैं इस जगह कमरे में कहीं से चार्ज लेकर आऊँ तो इसमें से फील्ड लाइन्स निकलना शुरू हो जाएंगे, जो कि इधर से चार्ज से आउटवर्ड जाएंगे अगर in case of positive charge है। लो जी, ये फील्ड लाइन्स निकल रही हैं इसमें से, तो इसका मतलब है कि यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ई को हम यूज़ करेंगे, बट इंडिकेशन किससे देंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन से। दूसरा हमारे पास क्या होगा यहाँ पर, Element of area A, और तीसरी चीज़ इसके लिए भी क्या चाहिए होगा, एंगल थीटा। अब कोई बंदा कहता है सर एंगल किसके लिहाज से लेना है, तो एंगल हम लेंगे एरिया के लिहाज से। अब एरिया क्या है, अब यहाँ पर ये जो एरिया है ये आप सिंपल एरिया नहीं होगा ये, बल्कि हमारे पास किस टर्म में एरिया यूज होगा, वेक्टर एरिया। अब ये बनता कैसे है, उसने कहा सर जी ये हमने फर्स्ट ईयर में पढ़ा था कि अगर हमारे पास एलिमेंट ऑफ एरिया है तो एरिया की जो मिकदार है, क्योंकि अब ये वेक्टर जो है एरिया, ये वेक्टर एरिया यूँ लिखा जाएगा। इसने कहा सर एक तो इसका एक मैग्नीट्यूड होगा और एक इसकी क्या होगी, डायरेक्शन। अब डायरेक्शन के लिए हम क्या जुगाड़ लगाएंगे, इसने कहा सर ये एरिया है ना, तो इसकी लंबाई ज़रा इसकी चौड़ाई यानी कि लेंथ इनटू विड्थ, ये देगी इसकी मैग्नीट्यूड। तो उसने कहा डायरेक्शन। उसने कहा सर उसके लिए ना हमने वहाँ पे पढ़ा था कि किसी भी सरफेस के ऊपर नॉर्मल जो ड्रा कर दिया जाए वो एक यूनिट वेक्टर होता है जिसे नॉर्मल वेक्टर बोलता है, और उससे वो चीज़ वेक्टर बन जाती है। तो इसका मतलब है कि इसके ऊपर ऐसे परपेंडिकुलर ड्रा करूँगा एन यूनिट वेक्टर, तो ये इसको क्या बना देगा, वेक्टर एरिया। तो ए बराबर आ जाएगा मैग्नीट्यूड इंटू इसका यूनिट वेक्टर, तो ये बन जाएगा आपका area vector. तो अब हमने जो एंगल लेना है वो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन भी है, तो हमें पहले पता है कि ये क्या है एक आपके पास वेक्टर, और ये area vector के साथ अपना क्या बनाएगी एक एंगल, और वो एंगल यूज़ होगा आपकी वैल्यू को मैक्सिमम या मिनिमम शो करवाने के लिए। अच्छा, अब नेक्स्ट चलते हैं। अब क्वेश्चन ये था कि हमने वो जो एंगल है वो कौन सी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी के साथ यूज़ करना है। अब उसके लिए क्या जुगाड़ लगाते हैं, उसके लिए हम कहते हैं भाई साहब कि ये हमारे पास let's suppose ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस आ रही हैं। अब इसके सामने मैं कोई भी एलिमेंट ऑफ एरिया रख देता हूँ। आपने कहा सर आप ऐसे करें ये एलिमेंट ऑफ एरिया को ना कुछ यूँ करके रख दें इसके सामने। तो मैंने कहा फिर आपने कहा ऐसे कह रहे हैं सर आप, यानी कि ये डस्टर है तो ये एलिमेंट ऑफ एरिया इसके सामने यूँ रख दिया ये, तो इसका वेक्टर एरिया इधर है। उसने कहा सर क्या इस साइड का भी होगा? मैंने कहा होगा, इसका कहाँ होगा? उसने कहा सर इसके परपेंडिकुलर इसके एरिया ऊपर, इस साइड का इधर, इस साइड का इधर, इस साइड का इधर। जैसे कि इस बोर्ड का किधर होगा, कैमरे की तरफ, कैमरे की मोबाइल की बैक साइड का कहाँ पे होगा, या कैमरे का किधर होगा, इस तरफ, ज़मीन का ऊपर, ऊपर का नीचे। तो हर चीज़ का क्या होता है उसके परपेंडिकुलर, उसकी वैल्यू के। तो इसका मतलब है इसका वेक्टर परपेंडिकुलर कहाँ पे बनेगा, इस डायरेक्शन में। तो अब हमें पता था कि अगर फील्ड लाइंस यूँ आ रही है और एरिया सामने बिल्कुल यूँ पड़ा है, एरिया परपेंडिकुलर पड़ा है, लेकिन जिसका वेक्टर एरिया है उसका और फील्ड लाइंस का आपस में एंगल कितना बन रहा है, 0 डिग्री। तो मैंने कहा यार यहाँ पे तो सारा पानी यानी कि सारी की सारी फील्ड लाइंस काफ़ी हद तक चांस है कि इसमें से गुजर जाएंगी, इस एलिमेंट ऑफ Element of area A से, तो एंगल क्या आ जाएगा, 0। तो अब वो कहता है कि सर फ्लक्स क्या हो गया, मैक्सिमम। तो यहाँ पर आपको फ्लक्स कैसा मिला, मैक्सिमम। फिर क्या किया उसने कहा सर हम ऐसे करते हैं, हम ये जुगाड़ लगाएं ज़रा कि हम एरिया को ज़रा टिल्ट करके यूँ रख दें। अब हमें पता है कि इसका वेक्टर एरिया इधर, फील्ड लाइन इधर है, तो ये एरिया आ गया और ये आपके पास आ गई भाई साहब आपकी फील्ड लाइन। तो एरिया के ऊपर हमारे पास जो इस वक्त एंगल बनना है वो इसका इस फील्ड लाइन के साथ एंगल कितना बनना है, 90। और 90 पे आंसर हमारे पास क्या आ रहा है, हालांकि एरिया पैरेलल पड़ा है इस वक्त, area is parallel but vector area is perpendicular, तो आंसर एंगल 90 और 90 पे हमारे पास रिजल्ट क्या आ रहा है, 0। इसका मतलब है कि हमें किसी ऐसी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी की अब तलाश है जो 0 पे तो मैक्सिमम आंसर दे लेकिन 90 पे मिनिमम। उसको सर जी कोज होता है जी, कोज। मैंने कहा कैसे? कहता सर जी कोज होता है ना, कोज 0 वो 1 होता है और इसकी मैक्सिमम वैल्यू 1 होती है, और कॉज 90 जो होता है वो 0 होता है। तो मैंने कहा लो लो लो, एंगल के साथ अब मुझे जुगाड़ मिल गया कि मैं अब थीटा के साथ कोज को यूज़ कर सकता हूँ। ये बड़ी बेहतरीन चीज़ मिल गई। इसका मतलब है कि मैं अब कहूँगा जी electric flux बराबर होगा, डिपेंड कर रहा होगा किस पे, बजाते खुद इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पे या इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस की इंटेंसिटी पर। उसने कहा सर जी ये लिख दो, वो फील्ड लाइंस की इंटेंसिटी को शो करवा देता है। मैंने कहा कैसे होगा सर, ज़्यादा फील्ड लाइंस होंगी ना तो इंटेंसिटी भी ज़्यादा होगी। हमने पीछे पढ़ा लास्ट लेक्चर में कि जहाँ पर क्लोज होंगी वहाँ पर ये, लेकिन याद रखना ये यूनिफॉर्म के लिए सारा कुछ चल रहा है अभी तक। <coughs> और दूसरा चीज़ खुद एरिया पर, उसने कहा सर जी एरिया, तीसरा कॉज ऑफ थीटा। मैंने कहा यार ये तो ये नहीं बन रहा कि एक चीज़ का मैग्नीट्यूड ले रहे हो आप और दूसरे का आप कंपोनेंट लेके ले रहे हो जो फर्स्ट की डायरेक्शन में। उसने कहा हाँ। तो उसने कहा सर ये इसको ऐसे नहीं लिख सकते ई डॉट ए। और मैंने कहा यार ये तो डॉट प्रोडक्ट बन गई। उसने कहा सर ये डॉट प्रोडक्ट है और डॉट प्रोडक्ट का आंसर क्या होता है, स्केलर। मैंने कहा कैसे? उसने कहा देखो सर फ्लो की बात कर रहे हो ना, तो फ्लो इतना है या इतना है, ये थोड़ी ना कहोगे मगरिब की तरफ, मशरिक की तरफ, ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ, फ्लो कहोगे तो एक स्केलर क्वांटिटी हुई क्योंकि आप जस्ट मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हो। मैंने कहा हाँ। मैंने कहा इसको फिर जाहिर किससे करें? उसने कहा सर जी फिजिक्स में बेशुमार चीज़ें हैं जो कोई ग्रीक और कोई लैटिन वर्ड से यूज़ की हुई हैं, तो इधर वो बुक ने जो यूज़ कर लिया, उसने कहा ग्रीक से यूज़ कर लेते हैं, जो कि आपने पीछे पढ़ा है ग्रीक में, तो ग्रीक में लेटर है जी फाइव, उससे यूज़ करेंगे, लेकिन इसके साथ छोटा सा ई लगा देंगे, ये इंडिकेट करेगा भाई कौन सा फ्लक्स है, इलेक्ट्रिक, कैपिटल ई स्मॉल ई, कोई मसला नहीं। ये हमारे पास क्या आ गया, electric flux. तो अगर मैं इसको ओपन करके लिखूँ तो electric flux will be is equal to E A cos of theta, तो ये बन जाएगा ई ए कॉस थीटा। इसका मतलब है अगर मैं वाटर फ्लक्स लिखूँ तो मैं कहूँगा, सपोज करके मैं कहूँगा भाई थीटा वाटर बराबर होगा बजाते खुद वाटर के एरिए पे और थर्ड कॉज ऑफ थीटा, तो ये वाटर फ्लक्स आ जाएगा और ये electric flux आ जाएगा।
<coughs> तो अब हमने दूसरी चीज़ क्या देखनी है, दूसरी चीज़ ये देखनी है कि इसके अंदर ना हमारे पास दो केसेस थे, वो दोनों केसेस इधर मैंने आपको शो करवा दिए। मिनिमम, यानी कि दो केसेस क्या है कि पहला केस 1 है हमारे पास कि फ्लक्स मैक्सिमम कब होगा, फ्लक्स मैक्सिमम कब होगा जब area vector पैरेलल होगा या एरिया परपेंडिकुलर होगा, तो सारी फील्ड लाइंस के चांस है कि उसमें से गुजरेंगे तो फ्लक्स मैक्सिमम हो जाएगा। क्यों? फार्मूले में अगर हम पुट करें तो हमारे पास यही चीज़ यहाँ से बनती है फार्मूले में, phi is equal to E A cos 0, cos 0 1 आ जाएगा तो क्या बचेगा ई ए। और मिनिमम कब होगा, उसने कहा सर जब बिल्कुल परपेंडिकुलर हो जाए वेक्टर एरिया और पैरेलल हो जाए एरिया, एरिया पैरेलल है, वेक्टर एरिया परपेंडिकुलर है, तो तब क्या हो जाएगा ई ए कॉस, आपको सर एंगल एंगल बनना है 90, तो क्या बन जाएगा ई ए। उसने कहा सर फिर ये कब यूज़ होगा थीटा, मैंने कहा अच्छा ये बता देता हूँ। उसने कहा एंगल आप, इसका मतलब है कि इलेक्ट्रिक फील्ड का एंगल ले रहे हो किसके साथ, वेक्टर एरिया के साथ। <coughs> तीसरे वाला कब फार्मूला यूज़ होगा, उसने कहा तीसरे वाला फार्मूला तब यूज़ होगा, ये जो भी मैं लिख रहा हूँ, कि जब आपका एरिया किसी एंगल पे पड़ा हो। मैंने कहा कैसे, लोगों लो सर ये आपके पास है नहीं फील्ड लाइंस वही वाली, लेकिन आप में से किसी बच्चे ने काम क्या किया, बच्चे ने एरिया को कुछ यूं करके रख दिया, एरिया आपका यूं पड़ा हुआ है, ये एरिया का वेक्टर है और ये फील्ड लाइंस आ रही हैं आपकी इधर से। अगर आप देखो तो इन वेक्टर्स को अगर आप कंबाइन करो तो ये कुछ यूं बनेंगे, ये और ये, तो इनका आपस में जो वेक्टर है वो कुछ किसी ना किसी एंगल पे बन रहा है। तो अब जो एंगल आप पुट करोगे वो आपके पास फिर यही फार्मूला यूज होगा, phi is equal to E A cos of theta, के आपके साथ आप कोई ना कोई अब क्या पेश करोगे इसके साथ, इसका एक एंगल, और वो एंगल जैसे ही आएगा आप पुट करोगे तो आपके पास फ्लो आ जाएगा। तो फ्लो बढ़ रहा है और कम हो रहा है, जो इंडिकेट करेगा कि फ्लक्स बढ़ रहा है या कम हो रहा है। ठीक है, अब रह गया जी इसके यूनिट। यूनिट हमें पता है कि ये ई के यूनिट और ए के, उसने कहा सर इसके, उसने कहा सर ये नंबर है, नंबर के कोई यूनिट नहीं होते। ई के हमें पता है न्यूटन पर कॉलम, और इसके क्या होते हैं मीटर स्क्वायर, तो क्या बन जाएंगे newton metre square per coulomb is the unit of electric flux. ठीक है जी। अब बुक ने स्टार्ट में एग्जांपल दी, बुक कहती है कि आपके पास कोई स्पेसिफिक एरिया और उसका जो फ्लक्स है उसकी वैल्यू है 4 newton metre square per coulomb. इसका क्या मतलब बनता है? मैंने कहा इसको ज़रा रीअरेंज करो तो इसका मतलब अभी निकाल के दे देता हूँ मैं आपको। 4 newton per coulomb into metre square. इसका ये मतलब बनता है कि 4 न्यूटन पर कूलम की इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन गुजर रही है कहाँ से, यहाँ कुछ नहीं है तो यहाँ 1 है, कितने एरिया से, 1 मीटर स्क्वायर एरिया से। मीन्स कि यहाँ से हम 4 फील्ड लाइंस को कह लेते हैं कि इन चारों की जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कितनी है, 4 न्यूटन पर कूलम। और जो आगे एरिया पड़ा हुआ है वो कितना है, 1 मीटर स्क्वायर। इसका मतलब है कि उसकी 1 मीटर लंबाई है और 1 मीटर चौड़ाई है, तो इस जगह से जो फ्लक्स होगा वो कितना बन रहा होगा, 4 न्यूटन कूलम पर कूलम और मीटर स्क्वायर। ठीक है जी, ये था आपका आज का टॉपिक। मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो। खुदा हाफ़िज़।